Hello everyone, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल apna safar 786 में। आज की इस TAROT CARD READING में हम देखने की कोशिश करेंगे थोड़ी देर पहले आपके पर्सन आपके बारे में किससे और क्या बातें कर रहे थे, ये देखने की कोशिश करेंगे कि आपके जो पर्सन हैं वो अभी थोड़ी देर पहले आपके बारे में क्या बात कर रहे थे और किससे कर रहे थे आपके बारे में बातें। ओके, तो आज का टॉपिक यही रहेगा। जब तक मैं कुछ कार्ड्स निकाल रही हूँ आपके लिए, आप अपने पर्सन को विजुअलाइज करते रहें और पॉजिटिव माइंड के साथ इस रीडिंग को देखें। ये रीडिंग general है, collective लेवल पर है, timeless है और सभी zodiac signs के लिए रहने वाली है और जेंडर स्पेसिफिक नहीं है, इसलिए मेल फीमेल मैरिड अनमैरिड सब इस रीडिंग को देख सकते हैं। ओके व्यूवर्स, और हमने यहाँ पर अभी तक जो कार्ड्स निकाले हैं आपके लिए वो हमारे पास आए हैं the burden, the fool, clinging to the past, sorrow, the outsider, participation, courage, ordinariness and bottom of the deck है इंटेंसिटी। तो यहाँ पर ना ऐसा लग रहा है मुझे कि ये जो है ना आपके पर्सन अपनी फैमिली में आपके बारे में बातें कर रहे हैं, ये आपको कोई प्रपोजल देना चाहते हैं और अपनी फैमिली को आपके लिए मनाना चाहते हैं। अगर इनकी फैमिली आपको एक्सेप्ट नहीं कर रही थी ना, तो ये पर्सन ना अपनी फैमिली को मनाने में लगे हैं, क्योंकि ना यहाँ पार्टिसिपेशन का कार्ड आया है। ये पर्सन आपसे शादी करने का सोच रहे हैं और काफ़ी दुख और तकलीफ़ से गुजर रहे हैं इन दिनों, क्योंकि ये पर्सन ना आप दोनों के रिलेशनशिप को लेकर काफ़ी मतलब दुख में तकलीफ़ में है, ये काफ़ी बर्डन ले रहे हैं। और ऐसा भी लगता है यहाँ the fool के कार्ड को देखकर कि पास में कुछ ना कुछ ऐसा हुआ है आप दोनों के रिलेशनशिप में जिसकी वजह से ये पर्सन ना खुद को माफ़ नहीं कर पा रहा है। कोई गिल्ट है इस पर्सन के मन में। हो सकता है इस पर्सन ने आपके साथ कोई चीटिंग की हो जिसकी वजह से ये पर्सन ना आपके साथ की गई उस चीटिंग को भुला नहीं पा रहा है। तो यहाँ पर काफ़ी सारे लोगों के लिए ऐसा लगता है इस पर्सन में करेज भी नहीं है आपसे बात करने का, इसलिए ये पर्सन आपसे दूर हो सकता है। और अगर आप दोनों कांटेक्ट में हैं, यानी कि आप हस्बैंड वाइफ हैं या किसी रिलेशनशिप में हैं और आप दोनों की बात होती है एक दूसरे से, तो यहाँ पर ऐसा लगता है कि अगर ये पर्सन आपसे नाराज़ है तो ये पर्सन ना अपनी उस नाराज़गी को आप पर ज़ाहिर नहीं कर रहा, पर दिल ही दिल में कोई दुख है इस पर्सन के दिल में जो मुझे यहाँ पर क्लियर दिखाई दे रहा है। तो थोड़ी देर पहले ये ना पर्सन सोच रहे थे कि आप इनकी छोटी-छोटी बातों पर क्यों नाराज़ हो जाते हैं, जिसका ये बर्डन लेते रहते हैं और काफ़ी दुख में तकलीफ़ में तो नज़र आ ही रहे हैं, यहाँ सॉरो भी है। बट ये पर्सन चाहता है ख़ुद में करेज लाना और लाइफ को ना जिस अंदाज़ में ये जीना चाहते हैं वो जी नहीं पा रहे ये पर्सन। तो इस पर्सन को ऐसा लगता है कि कुछ बंदिशें हैं इनके चारों ओर, ये वो नहीं कर पा रहे जो ये करना चाहते हैं, ये खुलकर ना अपनी ज़िंदगी नहीं जी पा रहे हैं। इस पर्सन को ऐसा लगता है, या फिर ये वाइस वर्सा भी हो सकती है एनर्जी। आप ऐसा सोचते हैं कि आप खुलकर कुछ कर नहीं पा रहे हैं, आपको ऐसा लगता है कि जैसे कि आप कोई काम करने चलते हैं तो कोई ऐसी चीज़ है जो आपको रोक लेती है, आपकी खुद की नेगेटिविटी मुझे ऐसा लगता है कि आपको रोकती है उस काम को करने से। आप किसी को कमिटमेंट देना चाहते हैं, दे नहीं पाते, करियर में मन नहीं लग रहा इन दिनों आपका, और अचानक से ही आपको।
घबराहट और बेचैनी होने लगती है। आपको ना बहुत बेचैनी है इन दिनों और आपको ऐसा लग रहा है कि जिस पर भी आप ट्रस्ट कर रहे हैं ना, वो आपके ट्रस्ट को तोड़ रहा है, जिसकी वजह से भी आपके जीवन में ये दुख बना हुआ है। आप चाहते हैं अपनी ज़िंदगी को एंजॉय करना, आपको जो लाइफ मिली है आपको ऐसा लगता है कि एक बार मिली है, बार बार नहीं मिलेगी, तो आप अपनी लाइफ को ना फुल एंजॉय करना चाहते हैं। उसी तरह से आपके पर्सन भी अपनी लाइफ को एंजॉय करना चाहते हैं आपके साथ में। ये पर्सन आपके साथ में अपनी फैमिली बनाना चाहता है। देख लेते हैं कि क्या प्रॉब्लम है इस पर्सन के जीवन में जो आपको कमिटमेंट नहीं दे पा रहा। निकालते हैं कुछ कार्ड्स और देखते हैं कि और क्या प्रॉब्लम है इस पर्सन के जीवन में जो ये आपको कमिटमेंट नहीं दे पा रहा। और इन्होंने अपनी फैमिली में आपके बारे में थोड़ी देर पहले और क्या-क्या बातें की हैं, तो इस टॉपिक को ना और क्लियर करते हैं कि ये पर्सन जो है अपनी फैमिली में आपके बारे में और क्या-क्या बातें कर रहा है। तो यहाँ पर हमारे पास कार्ड आया है king of pentacles, the hierophant, next आया है seven of swords, next card है पेज ऑफ वैंड्स, नेक्स्ट आया है किंग ऑफ सोर्ड्स और बॉटम में कार्ड आया है हमारे पास एस ऑफ कप्स। कार्ड्स तो काफ़ी परफेक्ट हैं, पॉजिटिव कार्ड्स हैं। तो यहाँ पर ना ऐसा लगता है ये पर्सन पॉजिटिव रहने की कोशिश कर रहा है और अपनी फैमिली को भी यकीन दिलाने की कोशिश कर रहा है कि ये पर्सन आपके लिए ना परफेक्ट हैं और आप इस पर्सन के लिए परफेक्ट हैं। यानी कि आप दोनों का जो ये जोड़ है ना काफ़ी परफेक्ट है और आप फैमिली की वैल्यूज़ करते हैं, यहाँ ऐसा लग रहा है। और ये पर्सन आपके साथ बहुत खुश रहेगा और आप फैमिली बनाने में विश्वास रखते हैं। तो ये पर्सन आपकी काफ़ी तारीफ़ें करते हुए नज़र आ रहे हैं मुझे यहाँ। तो ये पर्सन ना चाहता तो है अपनी ही मनवाना, अपनी फैमिली को आपके लिए कन्विंस कर रहे हैं और आपकी बहुत सारी तारीफ़ें कर रहे थे थोड़ी देर पहले। तो इस पर्सन की जो बातचीत हुई है ना अपनी फैमिली में, आपकी तारीफ़ें हुई हैं, इस पर्सन ने आपकी बहुत तारीफ़ें की हैं और इस पर्सन को ऐसा भी लगा थोड़ी देर पहले कि जैसे कि ना इसकी फैमिली आपको एक्सेप्ट कर लेगी, मान जाएगी इस पर्सन की और आपकी इस रिलेशनशिप की एक नई शुरुआत होगी। आप दोनों किसी ना किसी बंधन में तो बंद कर रहेंगे, क्योंकि यहाँ एस ऑफ कप्स भी है, द हायरोफेंट भी है एंड पेज ऑफ वैंड्स भी है। सारे कार्ड्स बहुत ही पॉजिटिव हैं, king of pentacles and king of swords भी है हमारे पास। तो यह ऐसा लगता है इस पर्सन ने थोड़ी देर पहले ही अपनी फैमिली को आपके लिए कन्विंस करने की कोशिश की है। ये पर्सन काफ़ी हद तक कामयाब हुए हैं ऐसा लगता है मुझे। यहाँ पर ऐसा भी लग रहा है काफ़ी सारे लोगों के लिए कि ये जो भी पर्सन है ना, इस पर्सन ने आपका दिल तो चुराया ही है, पर आपने भी इस पर्सन का दिल चुरा लिया है। तो ये पर्सन इसके बारे में भी बातें कर रहे हैं कि ये पर्सन आपको खोना नहीं चाहता है, हर हाल में आपको पाना चाहता है। अपनी फैमिली को कन्विंस करने में कुछ तो कामयाबी इस पर्सन को मिली है, यहाँ पर मुझे ऐसा लग रहा है। ओके व्यूअर्स, तो कुछ और कार्ड्स निकालते हैं, आपके लिए गाइडेंस भी देखेंगे और देखेंगे कि कितने कामयाब हुए हैं ये अपनी फैमिली को आपके लिए कन्विंस करने में। क्या इनकी फैमिली आपको एक्सेप्ट करेगी, क्या आप दोनों एक हो पाएंगे, क्या ये आपको कमिटमेंट देंगे? तो देखते हैं ये सारी ही चीज़ें कुछ और कार्ड्स निकाल कर। एक बात तो मैं क्लियर देख पा रही हूँ कि ये पर्सन ना आपको लेकर बहुत सीरियस है, आपको कमिटमेंट देने का सोच तो रहे हैं। इस पर्सन ने ना मुझे ऐसा लगता है पूरा मन बना लिया है, जिसकी वजह से ना ये पर्सन ना इस बात का काफ़ी बर्डन भी ले रहे हैं। तो यहाँ पर ना हमारे पास जो अब कार्ड्स आए हैं वो आए हैं knight of swords, king of wands, three of pentacles and six of cups. कि एक बात तो मुझे यहाँ पर क्लियर नज़र आ रही है कि थोड़ी देर पहले इस पर्सन ने अपनी फैमिली से आपके बारे में जो बातें की हैं ना, इस पर्सन ने फुल एफर्ट्स डाले हैं, आपके बारे में काफ़ी तारीफ़ें की हैं अपनी फैमिली से, और कोई ना कोई आश्वासन तो इन्हें अपनी फैमिली की तरफ से भी मिला है। ऐसा लगता है कि वो दिन दूर नहीं है जब आप दोनों एक होंगे। और यहाँ पर ऐसा भी लगता है थ्री ऑफ पेंटिकल्स के कार्ड को देखकर कि इनकी फैमिली ने इन्हें आश्वासन तो दिया है, बट मुझे ऐसा लगता है किसी अपने बड़े बुज़ुर्ग से बात करने के बाद ही ये फुल श्योरिटी देंगे, इस रिलेशनशिप के लिए हाँ बोलेंगे। मुझे ऐसा लगता है यहाँ पर चांसेस तो भरपूर मुझे नज़र आ रहे हैं कि इनकी फैमिली जिस किसी से भी बात करने का सोच रही है वहाँ से भी हाँ ही होगी आप दोनों के रिलेशनशिप के लिए, क्योंकि ये पर्सन फुल एफर्ट्स डालता हुआ नज़र आ रहा है। बस अब इंतज़ार है, तो किसी के आने का इंतज़ार है, इनकी फैमिली किसी अपने बड़े बुज़ुर्ग का इंतज़ार कर रही है, उनकी राय लेने के लिए, उनसे बात करने के लिए, आप दोनों के रिलेशनशिप के लिए, आप दोनों की शादी कराने के लिए। तो यहाँ पर ना मुझे ऐसा लगता है इस पर्सन ने अपनी फैमिली को तो मना ही लिया है, बट हाँ जो पर्सन अभी बहुत दूर बैठा है कहीं, उसके आने का वेट किया जा रहा है। इस वजह से इस रिलेशनशिप में ना आपको कोई श्योरिटी नहीं मिल पाई है, तो बहुत जल्द आपको मिलेगी। ये पर्सन आपको कोई गुड न्यूज़ देने वाले हैं बहुत जल्द, ऐसा लगता है, क्योंकि थोड़ी देर पहले जो भी बातें हुई हैं इनकी फैमिली से इनकी, तो वो आप दोनों के रिलेशनशिप के लिए ही हुई हैं, आपको कमिटमेंट देने के लिए हुई हैं। दोबारा से आप दोनों रियूनाइट हों, इस रिलेशनशिप को आगे लेकर जाएं और इस लाइफ की जर्नी में इस पर्सन को आपका साथ चाहिए, इसके बारे में ही बातें हुई हैं। और ये पर्सन आपको ना एक स्टार से कम नहीं मानता है, मुझे ऐसा लग रहा है। ये पर्सन अगर आपसे दूर है तो सिर्फ और सिर्फ अपनी फैमिली की वजह से दूर है, क्योंकि ये पर्सन जितना आपसे प्यार करता है उतना ही अपनी फैमिली से भी प्यार करता है, उनके अगेंस्ट नहीं जा सकता। ये आपका प्यार ही है कि ये अपनी फैमिली को कन्विंस करने में लगे हैं आपके लिए। और आपके लिए गाइडेंस यही है कि अगर आप इस पर्सन से प्यार करते हैं, एक होना चाहते हैं आप दोनों, तो आप इस पर्सन के लिए पॉजिटिव बने रहें। पॉजिटिव चेंजेस मुझे यहाँ पर आते हुए नज़र आ रहे हैं कि इस पर्सन की सबसे अच्छी बात यही है कि भले ही आपसे बात नहीं कर रहे हों, बट हाँ अपनी फैमिली को कन्विंस करने में लगे हैं आपके लिए, क्योंकि ये पर्सन आपको गुड न्यूज़ देना चाहता है, आपको सरप्राइज़ देने का सोच रहा है। आपको पॉजिटिव बने रहना है इस पर्सन के लिए अगर आप चाहें तो।
आपको अगर ऐसा लगता है कि ये पर्सन आपसे प्यार करता है, ये पर्सन आपके साथ कोई चीटिंग नहीं कर रहा, कोई धोखा नहीं कर रहा, कोई झूठा आश्वासन नहीं दे रहा, तो आप इस पर्सन का अगर वेट करना चाहते हैं, कर सकते हैं तो करें। किसी के दबाव में आकर कोई भी डिसीज़न ना लें, ना ही इस पर्सन के दबाव में आकर कोई भी डिसीज़न लें। ये आपकी खुद की चॉइस होनी चाहिए, खुद की फ्रीडम आपको मिली हुई है कि आप अपने डिसीज़न अपने आप लें, किसी की बातों में आकर के कोई भी डिसीज़न ना लें। तो ये आपका खुद का डिसीज़न ही होगा कि आप इस पर्सन का वेट करेंगे या मूव ऑन करेंगे इस रिलेशनशिप से। ओके व्यूअर्स, सो ये थी आपकी रीडिंग। I hope आपको पसंद आई होगी, कुछ तो क्लैरिटी मिली होगी, कुछ तो रेजोनेट की होगी। मैं मिलती हूँ एक नई वीडियो के साथ, तब तक अपना ख्याल रखें, अपनों का ख्याल रखें। Bye bye.